ओम श्री साई राम। आप सभी का Sri Sathya Sai Loka Seva gurukulam Online Classes में स्वागत है। तो अब हमने बच्चों पिछली सा पिछली बार क्लास में जो पढ़ा था वो था जिसकी मेहनत उसकी जीत, एक नीतिपरक कहानी। ठीक है, तो अब हम उसका एक अभ्यास शुरू करते हैं। जो पाठ तो पूरा हो गया था, उसका अभ्यास शुरू करते हैं। ठीक है, तो हमारे अभ्यास का सबसे पहला प्रश्न क्या है कि हमें एक वाक्य में उत्तर लिखना है। यहाँ पे प्रश्न दिया जाएगा, उसका उत्तर हमें एक वाक्य में लिखना है। ठीक है, तो पहला प्रश्न क्या है? चींटी कहाँ गोल गोल घूम रही थी? चैप्टर पढ़ा था, कुछ याद है? चींटी गोल गोल घूम रही थी कहाँ? चने के दाल के टुकड़े के पास। तो प्रश्न का उत्तर क्या होगा? चींटी चने के दाल के टुकड़े के आसपास गोल गोल घूम रही थी। ठीक है, दूसरा प्रश्न क्या है हमारा? चींटी के प्रति हमदर्दी किसने दिखाई? याद है ना, कौन था उसमें चींटी के अलावा? टीलू। तो चींटी के प्रति हमदर्दी किसने दिखाई थी? टीलू। चींटी के प्रति हमदर्दी टीलू ने दिखाई। ठीक है, चींटी के प्रति हमदर्दी टीलू ने दिखाई। ठीक है, अब हम दूसरे प्रश्न में जाते हैं। टीलू ने हमदर्दी से चींटी से क्या पूछा? कुछ बताओ, क्या पूछा था? हम्म, टीलू ने हमदर्दी से चींटी से यह पूछा कि तुम्हारे बिल तक पहुंचा दूं, क्योंकि चींटी, उसको लग रहा था चींटी छोटी है और दाना बड़ा है, तो उसने क्या पूछा कि मैं तुम्हारे बिल तक पहुंचा दूं? तो चींटी ने क्या कहा? टीलू ने चींटी से क्या सीखा? टीलू ने चींटी से सहयोग और अनुशासन सीखा। ठीक है, तो ये प्रश्न हमारे चार हो गए। अब हमारे पास आया दूसरा अभ्यास, दो से तीन वाक्यों में उत्तर लिखो। ठीक है, वो पहला अभ्यास था, ये दूसरा अभ्यास। चींटी ने विश्वास के साथ क्या कहा? चींटी ने फिर क्या जवाब दिया था जब टीलू ने कहा कि मैं तुम्हारे वहां तक बिल तक पहुंचा दूं? तो चींटी ने विश्वास के साथ यह कहा कि कोशिश करने पर मैं हारूंगी नहीं। अगर कोई कोशिश करता है तो वो क्या करता है? जीत पाता है ना, उसको हमेशा जीत मिलती है। तो उसने यही बोला, मैं जीती, मैं कोशिश करने पे क्या नहीं करूंगी, हारूंगी नहीं, मैं कोशिश जरूर करूंगी। ठीक है ना। मेहनत करने के बारे में चींटी ने क्या कहा? उसने कहा मैं कोशिश करूंगी, मैं हारूंगी नहीं। तो फिर एक बार दोबारा से टीलू ने पूछा था, तब उसमें क्या उत्तर दिया उसने? मेहनत करने के बारे में चींटी ने क्या कहा? बोलो। मेहनत करने के बारे में चींटी ने कहा मेहनत से काम करना बहुत अच्छी बात है। ठीक है ना। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं।
अब तीसरा अभ्यास है विलोम शब्द। विलोम शब्द मतलब होता है एक शब्द का उल्टा, ठीक है। ये क्या है? पास। पास मतलब दोनों देखो आस पास खड़े हैं, ठीक है। दूसरा पास का विलोम क्या होगा? दूर। ये पास में थे तो अभी क्या हो गए? दूर खिसक गए ना, तो पास का विलोम दूर, ठीक है। जैसे रात का दिन, वैसे ही पास का दूर। अब दूसरा क्या है? पीछे। अभी देखो दो लोग खड़े हैं, ये इसके आगे, ये इसके किसके है? ये इसके पीछे खड़ा है, ठीक है। अभी क्या होगा देखो, आगे, वो उसके आगे चला गया, ठीक है। तो ये अगर पूछा जाए आगे का विलोम क्या है? पीछे, और पीछे का विलोम आगे, ठीक है। तीसरा विश्वास, मतलब हमें किसी पे भरोसा रखना, ठीक है। उसका विश्वास का उल्टा क्या होगा? विलोम शब्द अविश्वास, ठीक है। दूसरा हार, उसके बाद ये बच्चा कहाँ आ गया? आगे आ गया, तो ये हार गया और ये बच्चा क्या हो गया? जीत गया। ये देखो, ठीक है ना, ये दो बच्चे साथ में खड़े थे, एक बच्चा आगे आया, उसको लगा वो हार गया, फिर उसने आगे बढ़ गया, तो उसने क्या किया? जीत हो गई उसकी, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीजें उसने दिखाई, पहले वो हारा लेकिन फिर वो आगे बढ़ के क्या गया, उसने जीत कर ली। तो अब ये कौन हारा? ये हारा और ये जीत गया, ठीक है। बहुत बहुत सारा देखो, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ है, ठीक है। बहुत का विलोम क्या होगा? थोड़ा। थोड़ा कैसे? एक दो तीन चार पाँच, ये नौ थे इसलिए बहुत ज्यादा थे, नौ से कम हो गए, पांच रह गए, तो कितना हुआ? थोड़ा हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। दूसरा अभ्यास हमारा है जोड़कर लिखना। आपको यहाँ पे एक एक शब्द दिया गया है और इन शब्दों में से ढूंढ कर इसके साथ जोड़ना है, ठीक है। जैसे मिलान करते हैं वही चीज है। तो चींटी क्या था? चींटी क्या नाचने लगी, काम करना जा रही थी, बहुत सारे। चींटी सबसे पहले क्या कर रही थी? नाचने लगी। किसको देख के? हाँ बिल्कुल, वो जो चने की दाल का टुकड़ा था उसको देखकर नाचने लगी। फिर टीलू ने धीरे से पूछा, क्या पूछा था? क्या मैं तुम्हारे बिल तक पहुंचा दूं? हम्म, कोशिश करने से मैं हारूंगी नहीं। किसने कहा था? चींटी ने, बिल्कुल। मेहनत से काम करना। एक के पीछे एक जा रही थी, ठीक है। कौन जा रही थी? चींटियां कतार लगा के, ठीक है ना। तब दूसरे उस पे आते हैं हम।
दूसरा अभ्यास है हमारा सही सही शब्दों से खाली जगह भरो, ठीक है? आपको एक वो दिया जाएगा, ये दिया गया, अब इसमें सही शब्द डालना है। मैं इसे ले जाऊंगी, ये किसने बोला था? चींटी ने। क्या बोला था? मैं इसे खुद ले जाऊंगी, ठीक है ना? फिर तुम इतनी क्या करोगी, किसने पूछा था? टीलू ने। क्या तुम इतनी मेहनत करोगी, तुम इतनी मेहनत करोगी? हम्म। फिर दाल अपनी जगह पर क्या थी, नाच रही थी? नहीं, जब टीलू चला गया तो उसके बाद जब वो वापस आया तो उसने क्या देखा? दाल अपनी जगह पर नहीं थी, ठीक है। फिर हमें क्या और डैश और डैश क्या सीखना चाहिए? टीलू ने क्या सीखा था? सहयोग और अनुशासन। टीलू ने ये सोचा था ना कि हमें चींटियों से क्या सीखना चाहिए, मेहनत के साथ साथ सहयोग और अनुशासन भी सीखना चाहिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। देखो फिर से वही चीज आया कि एक बॉक्स दिया गया है, इसमें कई सारे शब्द हैं, उनको जोड़कर तुम्हें सार्थक शब्द बनाना है, ठीक है। इन वर्णों को चुनकर सार्थक शब्द बनाओ। जैसे पहला क्या है, उदाहरण दिया है चींटी का, दूसरा टीलू का, इसी तरह तीसरा क्या हो सकता है, कोशिश करो। ये देखो कोशिश करने से कोशिश ही आ गया, ये देखो कोशिश आया ना। हम्म, फिर कतार, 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 चींटियां कतार में जा रही थी, ठीक है। फिर काम, काम किस, कौन कर रहा था? चींटी अपना काम खुद कर रही थी। हाँ, ये देखो दाल, दाल का टुकड़ा। फिर म का न, मकान, जिस जैसे घर होता है घर को हम मकान भी बोलते हैं, ठीक है। फिर और कोई शब्द, न म क, नमक, सॉल्ट, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। दूसरा अभ्यास है कन्नड़ में अनुवाद करो। हम आपको Hindi में शब्द बोलेंगे, उसको कन्नड़ में लिखना होगा, ठीक है। पहला वाक्य है मैं तुम्हारे बिल तक पहुंचा दूं, ये किसने बोला था? टीलू ने। तो इसका कन्नड़ में अनुवाद ये होगा, ठीक है। दूसरा वाक्य है चींटी को गुस्सा आया। चींटी को गुस्सा कब आया था? जब उसने दोबारा पूछा था टीलू ने ना कि तुम इतनी मेहनत करोगी तब। तो इसका कन्नड़ में अनुवाद ये होगा, ठीक है। तीसरा शब्द है मुझे काम करने दो, ये तीसरा वाक्य है, ठीक है। ये किसने कहा था? चींटी ने। चौथा, कतार में एक के पीछे एक जा रही थी। कौन जा रही थी? चींटियां। ये देखो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। दूसरा है उस पे सही शब्द चुनकर खाली जगह भरो। अभी एक खाली जगह भरी थी, ये दूसरा भी है, ठीक है।
वैसे ही आपको भी अभी उसमें क्या था, उसमें अपने आप से भरना था, इसमें इसमें से देखकर भरना है, ठीक है। तो राधा रमेश डैश बहन है। राधा क्या है? स्त्रीलिंग है। रमेश क्या है? पुल्लिंग है। लेकिन यहाँ पे किसके बारे में पूछा जा रहा है? बहन। बहन मतलब स्त्रीलिंग के बारे में। तो स्त्रीलिंग में क्या लगेगा? कि। यहाँ पे ये नहीं लगेगा रमेश है तो यहाँ पे का बहन नहीं लगेगा, क्योंकि यहाँ पे बहन के बारे में पूछा जा रहा है। तो राधा किसकी बहन है? राधा रमेश की बहन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे स्त्रीलिंग के बारे में पूछा जा रहा है, बहन मतलब स्त्रीलिंग, इसीलिए यहाँ पे की का शब्द प्रयोग करेंगे, ठीक है। अगर यही होता रमेश पहले होता और राधा के बाद पूछते तो बोलते रमेश राधा और यहाँ पे क्या होता भाई, तो हम यहाँ पे का लगाते, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे बहन स्त्रीलिंग है इसलिए हमने की का प्रयोग किया है। राधा सेंट्रल स्कूल में डैश करती है, क्या करती है? पढ़ते हैं, पढ़ता है, नहीं, ये तो बहुत सारे बहुवचन, ये पुल्लिंग हो गया, ये बहुवचन हो गया, यहाँ पे तो एक वचन है और स्त्रीलिंग है, तो क्या शब्द आएगा? पढ़ती, ठीक है। राधा सेंट्रल स्कूल में पढ़ती है, ठीक। तीसरा, बेटा शब्द का स्त्रीलिंग रूप डैश है। अभी बताया ना स्त्रीलिंग पुल्लिंग क्या होता है? पुल्लिंग मतलब मस्कुलिन और स्त्री स्त्रीलिंग का मतलब फेमिनाइन, ठीक है। तो बेटा क्या है? मस्कुलिन शब्द है। फेमिनाइन क्या होगा इसका? बेटे। बेटे तो पुल्लिंग, ये तो यहाँ पे एक है, एक वचन है, तो बेटे का बेटे तो नहीं हो सकता। फिर बेटियां बहुवचन में है, नहीं, यहाँ पे भी एक वचन में पूछा गया है, तो यहाँ पे हमें एक वचन में ही लिखना है। यहाँ पे एक वचन में पूछा गया तो क्या होगा? बेटा का बेटी, ठीक है, समझ में आया ना? चलो आगे बढ़ते हैं। ये दूसरा हमारा अभ्यास है, उसका नाम है विजातीय शब्द चुनकर लिखो। विजातीय मतलब होता है आपको तीन चार शब्द दिए जाएंगे, उसमें से जो एकदम अलग होगा उसको ढूंढना है, ठीक है। तो पहला हम ढूंढ क्या है देखते हैं। पहला है हमारा तोता, कबूतर, सांप, कौवा। अब बताओ इसमें से अलग क्या होगा? तोता, कबूतर, सांप, कौवा। तोता भी उड़ने वाला पक्षी है, कबूतर भी पक्षी है, कौवा भी पक्षी है, सांप पक्षी नहीं है। तो ये क्या होगा? विजातीय, मतलब उनमें से सबसे अलग, ठीक है। तो ये हो गया सांप, ठीक। अभी इसी तरह से दूसरा भी आएगा, देखो बाघ, चीता, सिंह, गाय। अब आप ये बोलोगे ये तो सभी जानवर हैं, लेकिन ये बाघ, चीता, सिंह कहाँ रहते हैं? जंगलों में। ये क्या है? जंगली जानवरों में आते हैं, ठीक है। और गाय क्या है हमारी? घरों में हम गाय को पालते हैं, तो ये हमारी पालतू पशु में आएगी और ये जंगली जानवरों में आएंगे, ठीक है ना, जंगली पशु में। तो गाय सबसे अलग होगी, ठीक है।
बस, माता, पिता और बहन। अब बताओ इसमें क्या अलग हो सकता है? माता, पिता, बहन, ये सब क्या है? ये सब रिश्ते हैं एक दूसरे के लिए, माँ, पिता, बहन, ठीक है। लेकिन बस क्या है? बस में हम लोग चढ़ के जाते हैं, तो ये क्या हुआ? सबसे अलग हुआ, ठीक है। ठीक, तो तोता, कबूतर, सांप, कौवे में सांप हुआ, बाघ, चीता, सिंह, गाय में गाय हुआ और इसमें बस हुआ, ठीक है। अभी हमारा दूसरा है, क्या है? यहाँ पे देखो कॉलम दिया गया है, ठीक है। वहां पे क्या लिखा है? इस सही वर्णों से समानार्थक शब्द लिखो। मतलब उदाहरण में एक मकान का दिया गया है, ये वाला उदाहरण देखो, घर, घर का उदाहरण क्या होगा? मकान, समानार्थक शब्द, घर को मकान भी बोलते हैं, ठीक है। इसी तरह दूसरा क्या होगा? इन शब्दों को भर के बनाना है हमको, ठीक है। दूसरा शब्द पुस्तक, पुस्तक का क्या होगा बताओ? किताब, किताब, ठीक है। तीसरा है आसमान, आसमान का क्या होगा? आकाश, ठीक है। तीसरा, चौथा भीतर, भीतर मतलब अंदर, देखो हुआ ना, भीतर मतलब अंदर की तरफ, भीतर आओ, बाहर जाओ, ठीक। दूसरे उस पे आते हैं भाषा ज्ञान। अभी ये तो हमारा अभ्यास पूरा हो गया। अब इसमें एक इन्होंने भाषा ज्ञान मतलब आपने अभी पढ़ा स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, वैसे ही होता है संज्ञा, सर्वनाम। संज्ञा पता है ना, किसी वस्तु, जगह के नाम को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। इसी तरह इसमें क्या बताया गया? सर्वनाम के बारे में। सर्वनाम ये क्या है? संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, हम, तुम, आप, यह, वह, कौन, कोई आदि। मतलब जैसे संज्ञा क्या हुई? लड़का, जगह का नाम लखनऊ या दिल्ली, Karnataka, है ना, पुस्तक, ये सब क्या हुआ? एक संज्ञा हुई। संज्ञा की जगह पे जैसे मैंने बोला पुस्तक दे दो, तो ये हुआ संज्ञा, पुस्तक संज्ञा हुई। लेकिन यह दे दो, पुस्तक को इंडिकेट करके मांगा तो क्या हुआ वो? यह मतलब पुस्तक की जगह पे यूज किया, तो यह क्या हुआ? सर्वनाम, ठीक है। जैसे राधा, अभी पढ़ा था ना, राधा रमेश की बहन है, तो उसमें जैसे राधा और रमेश क्या थे? संज्ञा थे, क्योंकि वो किसी का नाम है, ठीक है। लेकिन अगर हम उसी जगह लिखते यह रमेश की बहन है, तो रमेश तो सर्व संज्ञा हुआ, लेकिन यह क्या हुआ? सर्वनाम, ठीक है। इसी तरह संज्ञा की जगह पे जो हम शब्द यूज करते हैं उसे सर्वनाम कहते हैं, ठीक है ना। अगर आपको कोई डाउट है या कुछ ऐसा है जानना चाहते हैं और, तो आप कुछ पूछना चाहें तो आप हमारे उसमें जाकर क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हम आपको उत्तर देंगे, ठीक है। कोई भी डाउट है तो आप वापस जाइए, हमारे चैप्टर को बार बार पढ़िए, आपको समझ में आएगा। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है।
साई राम, आप सभी का Sri Sathya Sai Loka Seva gurukulam Online Classes में स्वागत है। उसके लिए धन्यवाद जो हमारे क्लास को ज्वाइन किया।